कैंसर इसका नाम सुनते ही बंदों के रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं और उनको लगता है पता है क्या हो गया है कैसी डिजीज होगी अब बचेगा जे नहीं बचेगा कैंसर का ऐसा फियर है मेरे पास एक केस आये स्किन कैंसर के माइकोसिस फंगर टाइप डिजीज है तो उस केस में मैंने ही ट्रीट किया होंको तो मुझे काफी अच्छे रिजल्ट्स मिले तो मैंने कैंसर के बारे में पढ़ना शुन किया एर्वेद में और भी किस तरह क्या सीजिए है जो लोगों की हेल्प कर सकती है सबसे पहले तो आपके लिए जानना ज़िरू है गहींदार आपकी बाडी में वह चेंचे आती है जिसके कारण कैंसर के सेल डिवल्प होते है सबसे पहले तो बॉली में का जो पी एच है बलड का पी एच लेवल है अगर वो एसडिक होगा तो कैंसर के चांसिज बढ़ेगे उसके वाद कुछ टिशूज जहां पर ऑक्सिजन की सप्लाई प्रॉपर नहीं पहुंचती जहां पर 60% से लेस जिस सेल में ऑक्सिजन होगी उस सेल में कैंसर डिवल्प होने के चांसिज काफी बढ़ चाथा है जेनेटिक काॉज भी बहुत इंपॉर्टन है जेन्स के कारण भी क्योंकि टेंडेंसी होती है कि कैंसर की फॉर्मेशन बनती है तो कुछ चीजें मैंने अपने एक्सपीरिंस से देखी हैं और मैं अपने पेशेंट्स को गाइड करता हूँ कि अगर यह चीज़ आप करो तो उससे आपके बॉड़ी में उस तरह की सेल जो डिवल्प होने बंद होंगे जो लोग के इंसर्ट से पीडिक हैं उनको हल्प में लेगे सब से बड़िया औरामबान है हल्दी हल्दी में जो कर्कूमिन्स होते हैं वो anticancerous होते हैं हो हल्प करते हैं cancer के cell को कि किल करने में उसके development को हो रुणते हैं उसके बाद आगया बेकिंग सोडा, जो मिठा सोडा हम आम यूज करते हैं गरों में, तो एक ग्लास पानी में अगर आदा चमच मिठा सोडा डालके, बेकिंग सोडा डालके, गूलके 10 मिन अके लिए रखें, उसको एक बार दिन में पी लें, और कुछ दिन बाद उसका गैप ये बादी में ब्लंट को एसिडिक होने से रुखेगी, सबसे ज़्यादा कतरनाक है शुगर, आपकी बादी में शुगर का लेबल जादा, या आपकी बादी में इंटेक ऑफ शुगर के यूद को मिठा काने के ज़्यादा होती है, उस मिठा खाने से, कैंसर के सेल को फीड मिलती है, कैंसर के सेल की फीड है, मिठा उसकी फीड है, तो शुगर उसको बिल्कुल बंद करने चाहिए, कैंसर के बिशन्स में अमने देखा है, उनको कॉंस्टिपेशन रहती है, कब्ज रहती है, तो अगर प्लैंटी ओ वाटर, ज्यादा वाटर पिया जाए, फल और सब अगर पिया जाए, तो ये बहुत अच्छा क्राम करता है, कहते हैं कि निम्व जो है, वो असिडिक है, पर निम्व एसिड है, पर उसका प्रवाव है, वो अल्कुली है, ये चीज़ें आप अगर अपनी लाइप में इसको उतारोगे, तो आपके बोड़ी में वो सेल डिव प्रानायाम में अनुम, कपालवाति, और की तरह की प्रानायाम में, उससे क्या होता है कि ऑकसिज़न की सपलाई उन सेलाव में बढळती है, जहां तक ऑकसिज़न नहीं पहुंचती, 60% से अगर कम ऑकसिज़न पहुंचे तो वो सेल के चांसीजस है, डिवेल्प होने के कैं नहीं होगी यह चीज़े मैंने आपकी हेल्प के लिए बताई है यह ट्रीट्मेंट नहीं है ट्रीट्मेंट के लिए आपको अपने डॉक्टर से जो अपका कंसल्टेंट है उससे मिलना है और कोई भी दवाई नहीं छोड़नी है ऐसा नहीं कि आप दवाई छोड़के बैठ यही मैडिसन करनी है यही करना इससे ठीक होगा यह हेल्पिंग है आपके बॉड़ी को हेल्प करेगी यह पार्ट आफ ट्रीट्मेंट नहीं है यह एक हेल्पिंग है एक्स्ट्रा है रेमिडीज है होम रेमिडीज है जो डाइट आपको सुदारने में हेल्प करेगी तो मेर यही करना है कि आपने कोई medicine बंद नहीं करना है कुछ भी बंद नहीं करना है सब कुछ वैसे चलता रहना है और इसकी आपने help ले नहीं थैंक्यू अर्मिक्ष